Hello, welcome in Hindi medium academy. मैं हूं अरुण कुमार यादव और आज इस वीडियो में हम देखेंगे विज्ञान कक्षा 8 का जो अध्याय 1 है इसका भाग 4। इसके पहले के 3 भाग जो हैं वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो वहां से आप उनको देख सकते हैं। और इस भाग 4 में हम क्या सीखेंगे इसकी बात करते हैं। यहाँ पे हम खरपतवार, कटाई, भंडारण, पशुपालन, इन चार चीज़ों के बारे में एकदम डिटेल में बात करेंगे। मैं आपको एक एक पॉइंट, एक एक लाइन अच्छे से समझाऊंगा। तो यहाँ पर देखो, इसका मतलब ये भी है कि इस वीडियो में आपका ये चैप्टर खत्म हो जाएगा और अगली वीडियो में मैं इस चैप्टर के जो प्रश्न उत्तर हैं उनको डिस्कस करूंगा आपके साथ। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप इंस्टाग्राम पे हैं या फिर आप फेसबुक पे हैं तो आप hindi Meidum को फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे मैं तरह तरह की जानकारियाँ आपके लिए लाता रहता हूँ, अपलोड करता रहता हूँ। और अगर आप इंग्लिश मीडियम में मैथ्स एंड साइंस की वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप ए के स्टडी को सब्सक्राइब कर सकते हैं मैथ्स की वीडियोस के लिए, और डियर साइंस को सब्सक्राइब कर सकते हैं आप इंग्लिश मीडियम में साइंस की वीडियोस के लिए। ठीक, तो चलिए अब शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखो, जो सबसे पहली चीज़ हमें सीखनी है वो है खरपतवार का क्या मतलब है। खरपतवार के पहले जितनी भी चीज़ें थी वो मैं आपको पिछली वीडियोस में बता चुका हूँ। ठीक है, तो खरपतवार क्या होता है, देखो मैंने यहाँ पे लिखा है खेत में फसल के साथ कई अवांछित पौधे उग जाते हैं, इन पौधों को खरपतवार कहते हैं। ठीक है, अवांछित पौधों का मतलब है वो पौधे जो आप नहीं चाहते हैं कि उगें लेकिन वो उगाए हैं, मतलब अनचाहे पौधे। एग्जाम्पल के साथ अगर मैं आपको समझाऊं, उदाहरण के साथ, तो आप ऐसे समझो कि आपने गेहूं की फसल लगाई है, तो जो गेहूं के पौधे उगेंगे उनके साथ साथ बहुत सारी घास फूस के पौधे भी उग जाएंगे। तो जो ये घास फूस के पौधे हैं आप नहीं चाहते हैं कि ये उगे, ये अवांछित पौधे हैं, इन्हीं को हम बोलते हैं खरपतवार। ठीक है, तो आपको इतना समझ में आ गया कि फसल के साथ साथ जो घास वगैरह के पौधे उग जा रहे हैं जो आप नहीं चाहते हैं कि उगे, उन्हीं को हम बोलते हैं खरपतवार। ठीक है, अब इसके आगे मैंने लिखा है खरपतवार अथवा अवांछनीय पौधों को फसल के पौधों से निकालना निराई कहलाता है। ठीक है ना, क्योंकि अनचाहे पौधे हैं तो इनको निकालना जरूरी है। तो अगर आप फसल के पौधों में से जो ये खरपतवार के पौधे हैं इनको निकाल रहे हो तो इस प्रक्रिया को बोला जाता है निराई। ठीक है, अब क्वेश्चन आता है निराई क्यों आवश्यक है, या फिर इसको हम इस तरह से भी पूछ सकते हैं कि भाई खरपतवार का निकालना क्यों आवश्यक है, क्योंकि खरपतवार के निकालने को ही तो हम निराई बोल रहे हैं। तो इसके उत्तर में मैंने यहाँ पे लिखा है निराई आवश्यक है क्योंकि खरपतवार जल, पोषक, जगह और प्रकाश की स्पर्धा कर फसल की वृद्धि पर प्रभाव डालते हैं। क्या मतलब हुआ इसका? इसका मतलब ये है कि भाई जो खाद आप डालोगे, जो पोषक तत्व जमीन में होंगे, वो पौधे के साथ साथ जो खरपतवार के पौधे हैं उनके पास भी चले जाएंगे। तो मतलब एक तरह से वो पोषक तत्वों का, पानी का, जगह का, लाइट यानी प्रकाश का क्या कर लेंगे, बंटवारा कर लेंगे। तो इससे क्या होगा, इससे हमारी फसल के पौधे कमजोर हो जाएंगे, क्योंकि जो खाद पानी सिर्फ हमारे फसल के पौधों को मिलना चाहिए था वो खरपतवार के पौधे को भी मिल रहा है, वो उसमें बंटवारा हो जा रहा है, तो इससे हमारी फसल पे बुरा प्रभाव पड़ेगा। ठीक, इतना आपको समझ में आ गया। इसके अलावा कुछ खरपतवार कटाई में भी बाधा डालते हैं, मतलब जब आप कटाई करोगे तो बीच में अगर दूसरे पौधे उगे हुए हैं तो आपको कटाई करने में भी बाधा आएगी। तथा कुछ ऐसे भी होते हैं जो मनुष्य और पशुओं के लिए विषैले यानी कि जहरीले हो सकते हैं, तो इसीलिए निराई आवश्यक है या फिर खरपतवार वाले पौधों का फसल के पौधों से निकालना आवश्यक है। ठीक, तो आपको ये सारी बातें क्लियर हो गई होंगी कि खरपतवार का क्या मतलब है, निराई का क्या मतलब है, निराई क्यों जरूरी है। ठीक है, चलिए अब आगे देखते हैं कि हमें आगे क्या सीखना है। अब यहाँ पर हमारा अगला टॉपिक है कि भाई kharpatwar nashak kise kahate hain. तो जैसे नाम से ही पता लग रहा है, खरपतवार नाशी मतलब खरपतवार का नाश करने वाला, यानी इसको नष्ट करने वाला। ठीक है, तो इसकी परिभाषा क्या होती है? इसकी परिभाषा होती है जिन रसायनों के उपयोग से kharpatwar par niyantran किया जा सकता है उन्हें खरपतवार नाशी कहते हैं। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो कि जिन रसायनों के उपयोग से खरपतवार को नष्ट किया जा सकता है उन्हें खरपतवार नाशी कहते हैं। तो कहने का मतलब ये रसायन होते हैं यानी केमिकल्स होते हैं जो हम छिड़क देते हैं खेतों में, और इससे क्या होता है, जो खरपतवार वाले पौधे हैं, जो घास फूस है, वो जल जाती है, खत्म हो जाती है। ठीक है, आपको याद रखना है कि इनसे खरपतवार तो मर जाते हैं परंतु फसल के पौधों को कोई हानि नहीं होती। इसका उदाहरण है टू फोर डी। ठीक है, मतलब जब आप खेत में छिड़क रहे हो तो जाहिर सी बात है वहाँ फसल के पौधे भी हैं, वहाँ पे खरपतवार भी हैं, तो ये ऐसे रसायन होते हैं जो फसल के पौधों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, लेकिन जो खरपतवार वाले पौधे हैं ये उनको नष्ट कर देंगे। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे आप चित्र में देख रहे हो कि एक किसान है जो खरपतवार नाशी का अपने खेतों में छिड़काव कर रहा है। इससे क्या होगा, जो खरपतवार वाले पौधे हैं वो तो जल जाएंगे, सूख जाएंगे, लेकिन फसल के पौधे वैसे ही हरे भरे रहेंगे, उनको कोई नुकसान नहीं होगा। ठीक, तो ये सब सारी बातें भी आपको क्लियर हो गई होंगी। अब आगे देखते हैं कि आगे हमें क्या सीखना है। आगे देखो, ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, बहुत बार ये प्रश्न आता है कि खरपतवार को हम कैसे हटा सकते हैं। यही प्रश्न ऐसे भी पूछा जा सकता है कि खरपतवार पर हम कैसे नियंत्रण पा सकते हैं। दोनों एक ही बात है, दोनों का उत्तर सेम होगा। क्या होगा इसका उत्तर, देखो मैंने यहाँ पर लिखा है खरपतवार को हम निम्न तरीकों से हटा सकते हैं। पहला पॉइंट है हाथ से खरपतवार के पौधों को उखाड़ देना, मतलब फसल के बीच बीच में जो घास फूस उगाई है उसको हाथ से आप उखाड़ सकते हो, बहुत सारे किसान ऐसा करते हैं। ठीक है, दूसरा क्या है, फसल उगने से पहले खेत को जोतने से खरपतवार उखड़ जाते हैं। मतलब बीज बोने से पहले ही बहुत सारी घास वगैरह उगी होती है खेतों में, जब हम क्या करते हैं, उसमें हल चलाते हैं, उस खेत को जोतते हैं, तो क्या होता है कि जो घास फूस के पौधे हैं, जो खरपतवार है, वो उखड़ जाते हैं और वो सूख जाते हैं। तो ये भी एक तरीका है खरपतवार को हटाने का या नष्ट करने का। तीसरा क्या है, खरपतवार नाशी का छिड़काव कर सकते हो आप, जैसे कि अभी हमने पीछे देखा था कि खरपतवार नाशी का छिड़काव करेंगे तो जो खरपतवार होगा वो नष्ट हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से आप पॉइंट में इसका उत्तर लिख सकते हो अगर ये प्रश्न एग्जाम में आता है तो। ठीक, इतना भी समझ में आ गया आपको। अब आगे देखते हैं। अब देखो जो हमारा अगला टॉपिक है, इसमें हमें सीखना है कटाई किसे कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने लिखा है फसल के पक जाने के बाद उसे काटना कटाई कहलाता है। फसल पक गई है मतलब फसल के जो अनाज के दाने हैं वो तैयार हैं। ठीक है, अब हम इसको क्या करेंगे, काटेंगे। और जो फसल को काटने की प्रक्रिया है उसके पक जाने के बाद उसी को हम क्या बोलेंगे, उसी प्रक्रिया को हम बोलेंगे कटाई। ठीक, अब आगे कटाई के बारे में हमें क्या सीखना है, देखो मैंने यहाँ पे लिखा है हमारे देश में दराती की सहायता से हाथ द्वारा कटाई की जाती है अथवा हार्वेस्टर का उपयोग किया जाता है। मतलब मशीनों का भी उपयोग कर सकते हैं या फिर हाथ से दराती या हंसुए की मदद से भी कटाई करते हैं। दराती अगर आप गांव में रहे हो तो आपने जरूर देखी होगी। ठीक है, तो इससे हम आमतौर पे कटाई करते हैं। आजकल हालांकि मशीनों का भी यूज़ किया जाने लगा है, हार्वेस्टर का भी यूज़ किया जाने लगा है। ठीक, इतना हो गया कटाई के बारे में। अब इसके बाद हमें सीखना है थ्रेशिंग। ठीक है, थ्रेशिंग किसे कहते हैं? देखो भाई, मान लो एग्जाम्पल लेता हूँ मैं, उदाहरण लेता हूँ गेहूं की फसल का। ठीक है, गेहूं की फसल पक गई थी, ठीक है, और गेहूं की फसल को आपने काट लिया है, लेकिन इसमें होगा क्या, अब गेहूं का जो पौधा है वो तो पूरा का पूरा आपके पास है, लेकिन आपको चाहिए उसके दाने। तो जब गेहूं के दाने को आप पौधे के बाकी भाग से यानी भूसे वगैरह से अलग करोगे तो उसी को बोलते हैं थ्रेशिंग। तो थ्रेशिंग की परिभाषा क्या हो जाएगी, इसी की परिभाषा हो जाएगी काटी गई फसल के बीजों या दाने को भूसे से अलग करने को थ्रेशिंग कहते हैं। ठीक है, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो कि फसल का जो अनाज है या फसल का जो दाना है उसको फसल के पौधे के बाकी हिस्से से अलग करने को हम थ्रेशिंग कहते हैं। मतलब जो काम की चीज़ थी उसका दाना अनाज वो हमने अलग कर लिया और बाकी भूसा वगैरह अलग कर दिया। इस प्रक्रिया को हम क्या बोल रहे हैं, थ्रेशिंग। ठीक, अब देखो पहले जो थ्रेशिंग थी ये थ्रेसर से की जाती थी, लेकिन अब यह कार्य कंबाइन मशीन द्वारा किया जाता है जो हार्वेस्टर और थ्रेसर का संयुक्त रूप है। ठीक है, मतलब थ्रेसर भी आधुनिक मशीन है, लेकिन अब जो मशीन आ गई हमारे पास उसका नाम है कंबाइन मशीन। इसमें क्या होता है, इसमें हार्वेस्टर भी होता है, मतलब फसल इससे कट भी जाती है, और इसमें थ्रेसर भी होता है, मतलब इसमें भूसा और अनाज अलग भी हो जाते हैं। तो अब हम किसका यूज़ करते हैं ज़्यादातर, कंबाइन का। ठीक है, आप चित्र देख सकते हो, ये एक कंबाइन मशीन है जो फसल को काट भी सकती है और उसका दाना और भूसा अलग भी कर सकती है। ठीक है, चलिए इतना आपको समझ में आ गया। अब आगे चलते हैं।
तो अब देखो जो अगला टॉपिक है अपने पास वो है भंडारण किसे कहते हैं, ठीक है। तो भंडारण का क्या मतलब है? भंडारण का मतलब है कि फसल के उत्पादों को सुरक्षित जमा करके रखना ताकि जब भविष्य में उनकी ज़रूरत हो तो उनका इस्तेमाल किया जा सके, ठीक है। कहने का मतलब है, देखो मैं उदाहरण लेता हूँ गेहूं की फसल का। मान लो आपने गेहूं की फसल काट ली है, फिर उसके जो गेहूं के दाने हैं वो भी भूसे से अलग कर लिए हैं। तो जो आपके पास ये अनाज आया है, जो गेहूं के दाने आए हैं, इनको कहीं ना कहीं तो आप सुरक्षित रखोगे ताकि आप भविष्य में उनका इस्तेमाल कर सको। तो इसी प्रक्रिया को हम बोलते हैं भंडारण। जैसे कि आपने देखा होगा कि बहुत से लोग बोरियों में गेहूं वगैरह की फसल ऐसे बंद करके सुरक्षित रख देते हैं, तो मतलब वो गेहूं का भंडारण कर रहे हैं। ऐसी दूसरे अनाज का भंडारण हो सकता है, ठीक है ना। अलग अलग तरह की फसल के जो उत्पाद हैं उनका अलग अलग तरह से भंडारण किया जाता है, ठीक। तो ये हो गया। अब इसके अलावा जब हम भंडारण करेंगे तो हमें क्या खास बात ध्यान रखनी होगी? तो आपको ध्यान रखना होता है कि भंडारण के दौरान फसल के दाने या अन्य उत्पाद सुरक्षित रहें। इसके लिए उन्हें नमी, कीट से, चूहों से एवं अन्य सूक्ष्म जीवों से बचाना जरूरी हो जाता है, ठीक है ना। क्योंकि अगर फसल के दाने आप ऐसी जगह रख दोगे जहाँ पे नमी है तो वो सड़ने लग जाएंगे, ऐसी जगह पे रख दोगे जहाँ उनमें कीट लग जाए या फिर चूहे लग जाएं तो ये भी जो अनाज के दाने हैं उसको ख़राब कर देंगे, ठीक है। तो इन सब से बचाना होता है, इस बात का ध्यान रखना होता है कि भंडारण के दौरान जो फसल के उत्पाद हैं या अनाज के दाने हैं वो सुरक्षित रह सकें, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया। अब आगे चलते हैं। अब देखो क्वेश्चन आ सकता है, प्रश्न आ सकता है आपके पेपर में कि भाई जो किसान हैं वो भंडारण किस प्रकार करते हैं या फिर हम भंडारण किस प्रकार कर सकते हैं। तो इसका उत्तर में आप लिख सकते हो, किसान फसल उत्पाद का भंडारण करने के लिए जूट के बोरों का तथा धातु के बड़े पात्रों का इस्तेमाल करते हैं। मतलब जो उनके पास अनाज आया है फसल कटने के बाद, वो या तो जूट के बोरों में उसे पैक कर सकते हैं, जैसे कि आपने पीछे देखा था जूट के बोरे थे, या फिर धातु के बड़े बड़े पात्र यानी कि बर्तन में वो रख सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारे किसान, अगर आप गांव में जाओगे तो देखोगे कि वहाँ मिट्टी के बहुत बड़े बड़े वो बर्तन टाइप के बना देते हैं, जिन्हें डहरी बोलते हैं, उसके अंदर भी वो भंडारण करते हैं अनाज का। इसके अलावा क्या हो सकता है कि बीज का बड़े पैमाने पर भंडारण साइलो अथवा भंडार गृहों में किया जा सकता है, ठीक है। ये आप देख रहे हो ये साइलो के स्ट्रक्चर है, इनमें सब में क्या भरा हुआ है, अनाज भरा हुआ है, इसमें अनाज का भंडारण करते हैं, ठीक। तो ये आपको समझ में आ गया। अब आगे चलते हैं। अब जो हमारा अगला टॉपिक है वो है पशुपालन किसे कहते हैं।
तो पशुपालन जैसे नाम से ही पता लग रहा है, पशुओं को पालना, ठीक है। तो यहाँ पे इसकी परिभाषा हो जाएगी, बड़े पैमाने पर पालतू पशुओं को उचित आवास, भोजन प्रदान करना एवं उनकी देखभाल करना पशुपालन कहलाता है। मतलब जब आप बड़े पैमाने पे पशुओं को पाल रहे हो, उनको रहने की जगह दे रहे हो, मतलब उनके आवास का ध्यान रख रहे हो, उनको खाने के लिए भोजन प्रदान कर रहे हो, उनकी देखभाल कर रहे हो, तो इसका मतलब है आप पशुओं को पाल रहे हो, नहीं पशुपालन कर रहे हो। तो ये आपको समझ में आ गया कि बड़े पैमाने पर पशुओं को उचित आवास, भोजन प्रदान करना एवं उनकी देखभाल करना पशुपालन कहलाता है। जैसे कि बकरी पालन हो गया, गाय पालन हो गया, मुर्गी पालन हो गया, मछली पालन हो गया, ठीक है, ये सब पशुपालन में आएंगे। कभी-कभी प्रश्न आता है कि पशुपालन के दो लाभ बता दो या पशुपालन के तीन लाभ बता दो, अक्सर ये प्रश्न आपको देखने को मिलेगा। तो पशुपालन के लाभ में आप लिख सकते हो, पालतू पशु हमारे लिए श्रम करते हैं, मतलब मेहनत करते हैं। जैसे आपने कहीं ना कहीं बैलगाड़ी देखी होगी, रियलिटी में ना देखी हो तो हो सकता है टीवी में देखी हो, तो उसमें बैल क्या कर रहे हैं, हमारे लिए परिश्रम कर रहे हैं, ठीक है। इसी तरह से बहुत सारे पशु हैं जो बोझ ढोते हैं, ठीक है ना, तो मतलब वो हमारे लिए श्रम करते हैं, मेहनत करते हैं। पहला पॉइंट आपको समझ में आ गया। दूसरा क्या हो गया, वे हमें भोजन एवं जीवन यापन की अन्य सामग्रियां प्रदान करते हैं। जैसे कि गाय ले लो आप, तो गाय से हमें दूध मिलता है, मतलब वो एक तरह का हमारा भोजन हो गया, ठीक है। भेड़ बकरियों से हमें दूध भी मिलता है, भेड़ जो है उनसे हमें ऊन भी मिलता है, ठीक है ना, ऊन से स्वेटर वगैरह बनते हैं। तो मतलब जो हम पशु पाल रहे हैं उनसे हमें दूध भी मिल रहा है, उनसे हमें ऊन भी मिल रहा है, वो हमारे लिए श्रम भी कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो लाभ में आएंगी कि मतलब पशुपालन के ये लाभ है, ठीक। तीसरा है, वे जन समुदाय के लिए अनेक प्रकार से उपयोगी होते हैं, मतलब इनके अलावा भी वो बहुत से काम हमारे लिए करते हैं, ठीक। तो ये आपको समझ में आ गया कि पशुपालन के क्या लाभ हैं। अब इस वीडियो में इतना ही, ये चैप्टर आपका खत्म होता है, ठीक है। तो अगली वीडियो में जब हम मिलेंगे तब हम देखेंगे कि इस अध्याय के जो प्रश्न हैं उनका उत्तर हम किस तरह से लिख सकते हैं। मैं आपको एक एक प्रश्न अच्छे से समझाऊंगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में।